Hello everyone, last video में हमने डिस्कस किया था मास एंड वेट के बारे में कि मास जो होता है वो किस तरह से वेट से डिफर करता है। और हमने ये भी देखा था कि अगर हम चेक करें हमारा वेट अर्थ पे या हमारा वेट अगर हम मून पे चेक करें तो क्या होगा, वेरिएशन उसमें आएगा। मून पे हमारा वेट कम हो जाएगा, अर्थ पे हमारा वेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? Because of their gravitational pull. जितना ज़्यादा ग्रेविटेशनल का ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगा कोई भी ऑब्जेक्ट, उतना ही ज़्यादा वेट कहाँ होगा उस ऑब्जेक्ट के ऊपर, किसी पर्टिकुलर दूसरे ऑब्जेक्ट का होगा। लेकिन जैसे कि हम अर्थ की बात करते हैं, अर्थ जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है आ, किसी भी ऑब्जेक्ट पर, तो क्या होगा, उसका एक पर्टिकुलर वेट वहाँ पर है। लेकिन अगर मैं मून पे बात करूँ तो उसी का कंपेयर अगर हम करें तो मून पर क्या होगा, उसका वेट कम हो जाएगा, बिकॉज अर्थ के कंपैरेटिवली मून बहुत छोटा है और जितना छोटा है उतना ही क्या होगा, उसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कम हो जाएगा। दैट इज वाई मून पर जो है वेट कम हो जाता है। अब आज हमें यही डिस्कस करना है कि मून के ऊपर बेसिकली हमारा वेट कितना हो सकता है। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. देखो आप कंफ्यूज ना हो, दैट इज वाई कहीं पर भी अगर आप वेट देखेंगे तो हमेशा क्या लिखा आता है, किलोग्राम। लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि जो वेट है उसको हम न्यूटन में मेजर करते हैं। जहां भी आपको लिखा मिलेगा ना किलोग्राम, वो आपका वेट नहीं है, वो आपका बेसिकली किलोग्राम मास मास के लिए होता है। लेकिन अगर आपके लिए लिखा है ना कि इसका जो वेट है ना वो 355 किलोग्राम है और उसको फिर हम चेंज कर रहे हैं मून पे, उसके ग्रेविटेशनल पुल के अकॉर्डिंग ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये एक्चुअली वेट है, इसको होना तो चाहिए था न्यूटन, लेकिन ठीक है हम हमारे कन्वीनियंसी के लिए हम क्या करते हैं, इसको किलोग्राम में ही लिख देते हैं। चलिए अब वेट जो है वो मून पे कितना होगा, तो हमने ये चीज़ पढ़ी है, कहीं पे हमने सुना भी है ना कि वेट जो होता है मून के ऊपर अगर आप जाओगे ना तो छह गुना कम हो जाएगा आपका वेट। मतलब अगर सपोज यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है जो थर्टी के जी का है, अगर उसका वेट थर्टी के जी है तो मून पे जाते ही क्या हो जाएगा, उसका वेट जो है ना वो फाइव के जी हो जाएगा। वाह, इजंट इट अमेजिंग, सीरियसली। चलिए, so the moon is one fourth of the size of earth and its mass is one point two multiply ten to the power minus two the mass of the earth. Approx अगर हम बोले तो अर्थ का जो मास है, मून का जो मास है वो one by hundred of earth है। मतलब अर्थ का जो मास है ना उसका अगर मैं हंड्रेड से डिवाइड कर लूँ तो मुझे मून का मास मिल जाएगा। ये अप्रॉक्स आइडिया है, ठीक है। Hence the moon's gravity is much less. Obviously moon की ग्रेविटी बहुत कम होने वाली है भाई। एक देखा अगर हम देखें एक इतना बड़ा ऑब्जेक्ट अगर कोई फोर्स लगाता है और अगर ये इतना सा ऑब्जेक्ट अगर एक कोई फोर्स लगा रहा है तो फर्क तो पड़ेगा ना। अब अगर मैं यहाँ पर ले आऊँ बिल्कुल हट्टे कट्टे किसी आदमी को जो बहुत लंबा चौड़ा सा है, जिम विम जाता है अच्छे से, ठीक है, तो उसका फोर्स कितना होगा, ज़्यादा ही होगा ना। अब मैं बेचारी छोटा सा फोर्स लगाऊंगी कि ठीक है मैं एक अलमीरा जो है या एक सोफ़ा जो है इधर कर देती हूँ, थोड़ा सा इसको इस तरफ कर देती हूँ कि मुझे वहाँ पे स्पेस चाहिए, साफ सफाई करनी होगी मे बी, ठीक है, या मुझे अपना इंटीरियर चेंज करना है तो ठीक है मैं अपनी अलमीरा को या मेरे जो सोफे है उसको मैं साइड कर देती हूँ। अब मैंने खींच खींच के मैं परेशान हो गई, लेकिन वो तो हटे ही नहीं।
अब क्या होगा, हम बुलाएंगे अपने भैया को जो थोड़ा जिम विम जाके अपनी बॉडी वॉडी बना के बैठे हैं, उनको बुलाया। उन्होंने क्या करा कि जरा सा ही पुश किया और हो गया। And I was very shock, वैसे खड़ी हो तो क्या कर रही है, क्या हो गया, मतलब हद हद ही हो गई ये तो। क्यों मैं इतनी देर से ट्राई कर रही हूँ, वो हिल ही नहीं रहा था, लेकिन वह भैया आया, थोड़ा सा उसने पुश किया और वो हिल गया, और फटाफट से उसने जहां मुझे रखवाना था उसने रख भी दिया। सीरियसली, मतलब सीरियसली हद हो गई है तो। चलो अब आ जाओ इस पे, वही वाली चीज़ है कि उनके अंदर क्या था, उन्होंने क्या किया, फोर्स ज़्यादा लगाया, थोड़े बड़े थे साइज में तो ऑटोमेटिकली फोर्स उनका ज़्यादा होगा, मैं छोटी सी तो हूँ फिर मैं तो ऑब्वियसली मेरा फोर्स कम हो जाएगा। तो बस वही चीज़ यहाँ पर है, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होगा उतना ही उसका ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होगा, जितना छोटा ऑब्जेक्ट होगा उतना ही उसका ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो कम होगा। इतना अंडर एस्टिमेट नहीं करना है, ठीक है, ठीक है, हो जाता है। सोफा नहीं खिसका तो क्या हो गया, टेबल तो खिसक ही रही है ना। चलो, तो जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उसका ग्रेविटेशनल फोर्स कितना है उतना ही कम है, और जितना छोटा ऑब्जेक्ट है उसका ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है उतना ही कम है, ठीक है। वैसे ही सॉरी इसका ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा है उतना ही, क्या कर रहे हैं हम, सो वैसे ही क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी क्या होगा, इसका ज़्यादा होगा, और इसका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है वो कम होगा। क्यों होगा, साइज छोटी है भाई, ग्रेविटेशनल फोर्स ही कम लग रहा है, और जब फोर्स कम लगेगा तो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravitation भी कम हो जाएगा, और अगर फोर्स ज़्यादा लगेगा बड़े ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट के लिए तो automatically acceleration due to gravity भी ज़्यादा हो जाएगा। जब हम बोल रहे हैं कि हमारा जो अर्थ है उसको अगर मैं डिवाइड करूँ 100 से तो मुझे मून की मेरी साइज मिल जाएगी। That means कि मून क्या है, बहुत छोटा है as compare to earth. That is why earth के ऊपर क्या होगा, अर्थ के ऊपर जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा वो ज़्यादा होगा, that is why acceleration due to gravity क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। और अगर मैं बात करूँ मेरे मून की, जिसके ऊपर क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत कम है, that means कि उसके ऊपर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी क्या होगा, कम होगा। अब सवाल ये आता है कि कितना कम। अब यहाँ तो हमने साइज में तो बोल दिया कि हंड्रेड से डिवाइड कर दो हो जाएगा। वैसे ही अगर मैं बात करूँ कि मून के ऊपर एक पर्टिकुलर कोई ऑब्जेक्ट का वेट है 100 किलोग्राम, ठीक है, मून पर एक कोई पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है उसका वेट है 100 किलोग्राम। अब वो मून पे कितना होगा, भाई अर्थ पे हो गया 100 किलोग्राम, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मून पे कितना है ये भी मुझे पता करना है। अब मून पे कैसे पता चलेगा कि इसका वेट कितना है, तो मुझे पता होना चाहिए ना कि मून पर कितना कम हो रहा है उसका वेट, कितने गुना कम हो रहा है, दो गुना, चार गुना, पांच गुना, दस गुना, कितना कम करना है मुझे, ये तो मुझे पता होना चाहिए ना। चलो तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ एक चीज़, यहाँ पे बेसिकली लिखा है बट ठीक है, इसको प्रूफ भी करना पड़ेगा कि जो मून का जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स का वन बाय सिक्स होता है। इसका मतलब अगर मैं इसको सिक्स से डिवाइड कर दूं तो मुझे मून पर जो है वेट मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं कि भाई जो मून का ग्रेविटेशनल फोर्स है वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स का वन बाय सिक्स पार्ट है। अगर मैं अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स के छह हिस्से कर दूं ना तो मुझे एक वो मून का मिलेगा।
मतलब जितना वेट अर्थ पे होगा उसको डिवाइड बाय अगर मैं सिक्स कर दूंगी तो मुझे हमेशा मून का वेट भी मिल जाएगा, बहुत इजीली मिल जाएगा, क्योंकि ये कितना होता है one by six of earth होता है। मून का चाहे वेट ले लो, चाहे ग्रेविटेशनल फोर्स ले लो, चाहे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ले लो, ये हमेशा क्या होगा, one by six of earth होगा। फाइन। अब जो वेट है, वेट कितना होता है, वेट क्या होता है, देखो वेट होता है हमारा एम जी, वेट क्या होता है, एम जी होता है। Now weight of an object on moon surface is one sixth of the weight on the earth. अगर मैं बोल रही हूँ अर्थ के ऊपर ये वेट है, अर्थ के ऊपर जो वेट है वो ये है, तो मून पे कितना वेट होगा, डिवाइड बाय सिक्स कर लो, वो मून का वेट आ जाएगा। फाइन। अब इसको प्रूव कैसे करें, जरूरी है सिक्स ही होगा, सेवन भी हो सकता है, टेन भी हो सकता है, फाइव भी तो हो सकता है, क्यों नहीं हुआ ये? चलो तो हम क्या करते हैं, एक वेट मेजर करते हैं। वेट किसका, पहले अर्थ पे और मून पे दोनों पे वेट मेजर कर लेते हैं। फाइन। अब अर्थ पे जो वेट है वो कितना होगा, तो हमने यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation में बहुत अच्छे से पढ़ा है कि एक फॉर्मूला होता है यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation का। हम ग्रेविटेशनल पुल की ही तो बात कर रहे हैं, तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation का फॉर्मूला क्या होता है, that is universal gravitational constant multiply by object of mass of first object, mass of second object upon में क्या आ जाता है हमारा आर स्क्वायर या डी स्क्वायर। इसका मतलब क्या होता है, डिस्टेंस बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स। दो ऑब्जेक्ट्स है मेरे पास में, अगर मैं उन दो ऑब्जेक्ट का मास ले लूँ, सपोज मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है बड़ा जिसका मास है एम, एक ऑब्जेक्ट है छोटा बेचारा उसका मास है छोटा एम, दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो डिवाइडेड बाय इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, दोनों के बीच का डिस्टेंस मतलब दोनों के सेंटर का जो डिस्टेंस होगा वो उसका स्क्वायर हो जाएगा। और ये जी क्या है, ये है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू हमें बहुत अच्छे से पता है, हमने पढ़ा रखा है इसको, ठीक है। चलो अब आ जाओ हमारे इस पे कि जब हम इसकी बात करेंगे, देखो इसके अंदर भी हमें क्या करना है, हमें इस फोर्स को ले लेना है डब्लू, उसमें भी कौन सा, अर्थ एंड मून दोनों का लेना है, तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ अर्थ का पहले। W of E is equals to क्या होता है, capital G as it is रहेगा, ये तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है ना, ये कहीं पर भी चेंज नहीं होने वाला है, चाहे आप अर्थ पे ले लो, चाहे आप मून पे ले लो, चाहे कहीं भी चले जाओ, जी चेंज नहीं होने वाला। चलो अब जो ऑब्जेक्ट हम लेंगे वो ऑब्जेक्ट भी हमारा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। इसी ऑब्जेक्ट का वेट हम मून पर भी चेक करेंगे, इसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का वेट हम मास पर भी चेक करेंगे, सॉरी अर्थ पे भी चेक करेंगे और मून पर भी चेक करेंगे। तो इसका मास कितना होगा, कैपिटल स्मॉल एम हो जाएगा। फाइन। अब कैपिटल एम क्या, मास ऑफ अर्थ, तो ये mass of earth, small m object का मास डिवाइडेड बाय दोनों के बीच का डिस्टेंस, मतलब द रेडियस, कोई भी ऑब्जेक्ट की रेडियस ही तो होती, जो अर्थ है उसका रेडियस ही तो होगा उस ऑब्जेक्ट से डिस्टेंस, तो यहाँ हो जाएगा radius of earth square. Okay, अर्थ पर कोई भी ऑब्जेक्ट जो है, अर्थ पर जो भी ऑब्जेक्ट है उसका वेट हमें मेजर करना है, तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया। अब हम क्या करते हैं, इसमें वैल्यूज पुट कर देते हैं। तो अर्थ का देखो वेट मेजर करने के लिए, देखो अर्थ का हमें मास गिवन है और अर्थ का ही हमें क्या गिवन है, रेडियस भी गिवन है अर्थ की। चलिए तो अर्थ की, अर्थ के ऊपर उस ऑब्जेक्ट का, जो ये ऑब्जेक्ट है ना हमारे पास, अगर इसका हमें वेट मेजर करना है तो क्या होगा, W of E is equal to G as it is रहेगा हमारे पास, क्योंकि जी तो चेंज होने वाला है नहीं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, कहीं पर भी ये चेंज नहीं होगा, चाहे हम मून पे चले जाएं, चाहे हम अर्थ पे रह जाएं, अर्थ के किसी प्लेस पे चले जाएं, मार्स पे चले जाओ, यूनिवर्स में कहीं पर भी चले जाओ, इसका वैल्यू जो है वो चेंज नहीं होगा। स्मॉल एम है तो ऑब्जेक्ट तो हमारा सिमिलर ही रहने वाला है, सेम ऑब्जेक्ट है, उसी को हम मून पर लेकर जाएंगे, उसका वेट भी चेक करेंगे। Multiply by mass of earth, mass of earth देखो कितना है, वो है five point nine eight, five point nine eight multiply by ten to the power twenty four, ten to the power twenty four. ये किसका आया, मास किसका है, अर्थ का है, अपॉन। अब क्या करना है, इसकी रेडियस लेनी है, बिकॉज कोई भी ऑब्जेक्ट अगर अर्थ के ऊपर है दैट मीन्स कि उसकी डिस्टेंस कितनी है, द रेडियस। अब इसकी रेडियस चेक कर लो कितनी है, रेडियस है six point three seven multiply by ten to the power six, इसका स्क्वायर। फाइन, चलो डब्ल्यू ऑफ ई जब इसको सॉल्व कर देंगे तो इसको सॉल्व करने पे हमें क्या मिलेगा, इसको सॉल्व करने पे मिलेगा one point seven four seven four multiply by ten to the power eleven G M. तो ये जी एम कौन सा है, ये यहाँ से आया, इसको हम नहीं सॉल्व कर रहे हैं, इसकी वैल्यू हम नहीं पुट कर रहे हैं, दैट इज वाई ये एज इट इज रहेगा। लेकिन हाँ, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। चलो डब्ल्यू ऑफ ई तो हमें मिल गया। अब हम क्या फाइंड आउट करेंगे, डब्ल्यू ऑफ एम, मतलब वेट कहाँ पर, जब हम उस ऑब्जेक्ट को मून पर ले जाएंगे तो weight of moon is equals to क्या हो जाएगा, कैपिटल जी तो एज इट इज रहेगा, कैपिटल एम मास किसका है इस बार, मून का mass, small M upon R यानी कि रेडियस, रेडियस भी किसकी, अगेन हमें मून की रेडियस चाहिए बिकॉज हम मून पे उस ऑब्जेक्ट के वेट की बात कर रहे हैं। Now weight of weight on the moon is equals to G as it is रहेगा, अगेन हमारा small M as it is, why, क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट हम चेंज नहीं कर रहे हैं, हम एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट हमने फिक्स कर लिया है, उसी का वेट हम अर्थ और मून दोनों के ऊपर देखने वाले हैं। सो एम एम क्या हो जाएगा, मास मून का कितना है देखो सेवन पॉइंट थ्री सिक्स, ये multiply by seven point three six multiply ten to the power twenty two upon, ये टेबल आपको एनसीईआरटी में गिवन है, डोंट फॉरगेट कि ऐसा ये नहीं सोचना कि मैम ये कहाँ से आई, हमें याद करना है क्या, ये एनसीईआरटी के अंदर आपको गिवन है, ये टेबल है टेन पॉइंट वन। चलिए सो इसका रेडियस कितना है, देखो रेडियस कितना है one point seven four multiply by ten to the power six and इसका स्क्वायर कर देते हैं। फाइन, चलिए नाउ डब्ल्यू ऑफ एम कितना हो जाएगा, मून के ऊपर जो वेट है वो कितना होगा, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिल जाएगा two point four three one multiply by ten to the power ten G M.
Gravitational universal constant, universal gravitational constant, और जो मास है वो चेंज नहीं हुआ है, दैट इज वाई हमने उसको ऐसे ही रख दिया। अब क्या करना है हमें, इन दोनों के वेट का क्या करना है, कंपैरिजन करना है कि वेट जो है वो मून पे कितना है, अर्थ पे कितना है, उसका कंपैरिजन करना है ना हमें। तो कंपैरिजन के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कंपैरिजन के लिए आप ये करें कि डब्ल्यू ऑफ जो मून के ऊपर है वेट, जो मून का है वो रख दे, अपॉन में हम रख देते हैं अर्थ का वेट। फाइन। अब क्या होगा, इसको सॉल्व करते हैं। देखो मून पर इसका वेट कितना है, two point four three one multiply by ten to the power ten G M upon earth पे इसका वेट कितना है, अर्थ पर है one point four seven four, one point four seven four multiply by ten to the power eleven G M. ठीक है, चलो देखो जी एम से जी एम तो कैंसिल हो जाएगा बिकॉज ये दोनों ही सिमिलर है तो कैंसिल हो सकते हैं। और क्या कैंसिल हो रहा था, टेन टू द पावर टेन से ये कैंसिल हो गया, वन पावर बची हमारे पास में, तो आंसर क्या आ गया, two point four three one upon one point four seven four multiply by ten. और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा one by six, one by six. Fine, one by six मिला। तो देखो डब्ल्यू ऑफ एम क्या मिला है हमें, हमें मिला है W of M upon W of E, मतलब जो वेट है जो मून पे अपॉन वेट जो है अर्थ पे is equals to one by six. मतलब कि अगर कोई ऑब्जेक्ट का वेट, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट का वेट मून पर अगर है वन किलोग्राम तो अर्थ पे कितना हो जाएगा, सिक्स किलोग्राम हो जाएगा। और अगर अर्थ पे सिक्स किलोग्राम है तो मून पे वन किलोग्राम हो जाएगा। मैं क्या कर रही हूँ, इसको जस्ट ट्रांसपोज कर रही हूँ। इसको ट्रांसपोज करेंगे तो हमें मिलेगा W of M is equals to one by six of W of E. इसका मतलब जो अर्थ के ऊपर वेट है उसका वन बाय सिक्स पार्ट कौन है, डब्ल्यू ऑफ एम है, मतलब वेट जो है वो मून पर है। आई होप कि अब ये क्लियर हो चुका है कि ये कहाँ से आया है, कि अर्थ के ऊपर जो वेट होगा वो हमेशा छह गुना ज्यादा होगा मून से, या मून पर जो वेट होगा वो हमेशा अर्थ के वेट से वन बाय सिक्स होगा, मतलब सिक्स से उसको डिवाइड करना पड़ेगा तभी हमें पता चलेगा कि वेट जो है मून पर कितना है। फाइन, आई होप कि इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई है कि किस तरह से हमने इसको सॉल्व किया है, कैसे हमें ये आंसर मिला है। चलिए नाउ देखो ये जो पर्सन है जब ये अर्थ पे है तब इसका वेट चेक कर लेते हैं, और जब ये मून पर है तब इसका वेट चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ इसका मास कितना है सेवेंटी के जी, यहाँ इसका मास कितना है सेवेंटी के जी, दोनों ही टाइम पर क्या है सेवेंटी के जी सेवेंटी के जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब, अब हमें क्या करना है, वेट चेक करना है। तो वेट क्या होता है, W is equals to M G, W is equals to क्या हो जाएगा, एम जी हो जाएगा। देखो मास कितना है, सेवेंटी के जी है, मास अगर इसका सेवेंटी के जी है और यहाँ देखो इसका जो जी है वो कितना हो गया, नाइन पॉइंट एट। तो मास हो गया सेवेंटी के जी, जी हो गया नाइन पॉइंट एट, जब मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया अप्रोक्स सिक्स हंड्रेड एटी सेवन newton. Six hundred eighty seven newton जो है इसका वेट आ चुका है, तो सिक्स हंड्रेड एटी सेवन newton, fine. अब अगर मैं बात करूं वहां मून पर, तो मून पर क्या होगा, मून पर जो इसका, अ, जो जी है वो कितना हो जाएगा, हम बाय सिक्स कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं भाई। हमने क्या बोला कि वेट जो होगा वो कितना हो जाएगा, डिवाइड बाय सिक्स करना पड़ेगा मुझे, तो मास थोड़ी ना चेंज होगा, क्या चेंज होने वाला है, मास चेंज नहीं होगा, मेरा ये जी चेंज होने वाला है इसमें और कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर देखो हमने जी को चेंज कर दिया, that is one by six three, seventy से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, वन हंड्रेड फोर्टीन न्यूटन आ गया। इसका मतलब है कि मून पे अगर आप चले जाओगे तो छह गुना आपका जो वेट है वो कम हो जाएगा, मास कम नहीं होगा। जो हम बोल रहे हैं ना हमारा मोटापा बढ़ रहा है, हमारा वेट बढ़ रहा है, वो वेट नहीं, हमारा मास बढ़ रहा है। तो मास तो भले आप कहीं पर भी जाओगे वो सिमिलर रहेगा, लेकिन हाँ हम वेट को कम और ज़्यादा कर सकते हैं सिर्फ हमारी लोकेशन को चेंज करके। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलो एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो इस बच्चे का मास देखो यहाँ पर कितना है, वन हंड्रेड ट्वेंटी के जी। अर्थ पर इसका मास कितना है, अगेन वन हंड्रेड ट्वेंटी के जी है। जब हमने वेट चेक किया अर्थ के ऊपर तो हमें क्या मिला, वन ट्वेंटी को हमने मल्टीप्लाई किया टेन से तो हमें मिला ट्वेल्व हंड्रेड न्यूटन। हमें यहाँ अर्थ पे इसका वेट कितना मिला है, ट्वेल्व हंड्रेड न्यूटन मिला है। अब अगर मैं बात करूं मून की, तो मेरे पास मून में क्या होगा, एम जी अपॉन सिक्स हो जाएगा जो वेट है अर्थ पे, या हम लिख देते हैं weight on moon is equals to weight on earth upon six. तो वेट ऑन अर्थ देखो कितना है, ये है ट्वेल्व हंड्रेड अपॉन में सिक्स कर लो तो आंसर कितना आ जाएगा, टू हंड्रेड न्यूटन आ जाएगा। इसका मतलब है कि जो मून के ऊपर वेट होगा वो कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड न्यूटन हो जाएगा। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया है कि जो वेट जो है वो मून पे कितना होने वाला है। चलिए अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन करते हैं ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाए कि एग्जैक्टली हमें इसको यूज कैसे करना है। So the weight of an object on moon is, एक जो वेट है ऑब्जेक्ट का मून के ऊपर वो है वन बाय सिक्स, ये यहाँ पे इसकी जगह आ जाएगा one by six its weight on earth. ये तो हमें पता है ना, बट ये गिवन है, चलो कोई बात नहीं लिख देते हैं। Weight on moon is equals to weight on earth upon six, ये तो हमें पता है कि इसका वन सिक्स होता है। चलिए, if an object weighs five thirty five kilogram on earth, five hundred thirty five kilogram कहाँ पर वेट है, अर्थ पे, तो डब्ल्यू ऑफ ई कितना हो गया, five hundred thirty five on earth. ये वेट है नॉट मास। हमने क्या कहा था, हमारे कन्वीनियंस के लिए हम इसको न्यूटन की जगह किलोग्राम ले लेते हैं, लेकिन ये होता क्या है, न्यूटन ही होता है। Now how much would it weigh on the moon, हमें क्या फाइंड आउट करना है, मून के ऊपर इसका वेट कितना है। तो एज I told you कि फॉर्मूला हमारे पास में है और इस क्वेश्चन ने भी दे दिया हमें, तो सिंपल है, हम क्या करेंगे, फॉर्मूले में वैल्यू अप्लाई कर देंगे और हमें आंसर मिल जाएगा। ये कितना है, बस डिवाइड बाय सिक्स करना है तो हमें आंसर मिल जाएगा। तो W of M is equals to हो जाएगा five hundred thirty five upon six, और जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा अप्रॉक्स सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, फाइव बचा हमारे पास में, सिक्स नाइन ज़ा fifty four point one six, again six and so on. Fine. तो ये कितना हो जाएगा इसका वेट मून पर, ये हो जाएगा eighty nine point something kilogram. I hope कि इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई है। देखो यहाँ अर्थ पे जो इसका वेट था कितना था, 535 किलोग्राम, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है उसका। मून पे उसका वेट कितना हो जाएगा, 89.166 किलोग्राम। कितना ज़्यादा कम हो चुका है, देखो 6 गुना कम होना बहुत ज़्यादा होता है, 6 पार्ट इसका कम हो चुका है। फाइन। तो मून पर तो बहुत ज़्यादा gravitation जो है वो बहुत कम है, अर्थ पे ज़्यादा है, मून पे कम है। दैट इज़ वाई मून के ऊपर क्या होगा, इसका वेट जो है बिल्कुल कम हो चुका है, लेकिन अर्थ के ऊपर उसका वेट थोड़ा ज़्यादा है। आई होप कि ये चीज़ क्लियर हो चुकी है आपको, एंड आई होप कि अब आपको पता है कि वेट को हम कैसे मेजर करने वाले हैं, मून पर उसके वेट किस तरह से वेरी करने वाला है। सो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे प्रेशर के बारे में कि हमारा जो, अ, प्रेशर होता है वो क्या होता है, किस तरह से लगता है। भाई हम फोर्स की तो बात कर ही रहे, इस फोर्स को एक और नाम दे देंगे हम, जो कि हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।